नमस्कार, मैं सूरज कुमार झा और आप देख रहे हैं बिहार दैनिक न्यूज़ चैनल। जैसा कि हम लगातार भ्रमण कर रहे हैं, पंचायती चुनाव यात्रा पे हैं और हर एक पंचायत में जाके अलग अलग प्रतिनिधि और प्रत्याशी से आपका दर्शन करा रहे हैं, आपसे रूबरू करवा रहे हैं और उनके विकास कार्य पे चर्चा कर रहे हैं और जनता के बीच भी जा रहे हैं। ऐसे में चलते चलते आज हम आ पहुँचे हैं जहांगीरा पंचायत के मुखिया प्रतिनिधि के घर पे और संजोग बस कहें और अच्छी बात है जो अलौली विधानसभा क्षेत्र के राजद विधायक, नवनिर्वाचित विधायक रामवृक्ष सदा जी हमारे साथ मौजूद हैं। हम आपको बता दें, रामवृक्ष सदा जी वो जो मतलब सदन में शेर के तरह गरजते हैं, बोलने वाले विधायक, पहला विधायक ऐसा जो अलौली विधानसभा क्षेत्र में सदन में जाके तमाम विधायकों के बीच सदन के सभापति के सामने गरज के बिजली चोरी और शराबबंदी को का मुद्दा उठाया। गंगौरा जलकौर ज, सॉरी जलकौरा पुल का जो समस्या बरसों से स्थगित था, सिर्फ चर्चा में सुनने को मिली थी, उस पर क्या कुछ कार्य किया वो चर्चा सदन में किया। तो आइए सीधा बातचीत करेंगे हम अलौली राजद विधायक रामवृक्ष सदा जी से। रामवृक्ष सदा जी, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल पे।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
आ, सर, सबसे पहले तो सदन की वो बात हम जनता को याद दिलाना चाहेंगे जिस दिन आप शेर के तरह गरज रहे थे सदन में, और उससे क्या लाभ मिला जनता को और क्या कुछ कहा आपने सदन में, फिर से एक बार उसको दोहराएंगे और फिर से सुनेंगे।
देखिए, सदन में कोई भी प्रतिनिधि को किसी भी क्षेत्र के जनता मालिक उनको इसलिए जिताते हैं कि उनका आवाज़ सरकार तक पहुंच सके, सदन तक पहुंच सके और उनके आवाज़ को कानून में परिणत हो सके। तो इन्हीं कड़ी में अलौली विधानसभा के महान जनता मालिक ने मुझे यहाँ से जिताने का काम किया और सदन में जो है, सदन में हम लोग उस दिन शराब और बिजली के लेकर हम लोगों का था कार्यक्रम। ऐसे आप देखते होंगे कि लगातार सरकार के विरोध में हम लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। राजद के जो विधायक हैं, सदन के अंदर कार्रवाई में शराब और बिजली पर सरकार को हमने घेरने का काम किया, जो सरकार निश्चित रूप से विफल है। आज बिजली की बात करते हैं, बिजली बिहार में है, बिजली लगा है बिहार में, लेकिन आप देख लीजिएगा कि पूरे देश में अगर सबसे महंगा बिजली है तो वह बिहार में है, जो नहीं होना चाहिए। दूसरा है बिजली में कि जो किसान लोग हैं, मजदूर लोग हैं, आज हम आपको बात करना चाहते हैं, चाहे वह डीएम साहब के ऑफिस हो या फिर एसपी साहब का ऑफिस हो, डीडीसी साहब का ऑफिस हो या बीडीओ साहब का ऑफिस हो, यानी जितना भी सरकारी कार्यालय है उस पर करोड़ों अरबों रुपया का बिजली बिल अभी तक बाकी है और वह लोग बिजली का बिल नहीं जमा करते हैं। लेकिन हमारे किसान भाई के पास, हमारे मजदूर भाई के पास जो गरीब लोग हैं, उनके यहाँ अगर दो सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपया बिजली बिल सरकार का हो जाता है तो उनका कनेक्शन काट दिया जाता है। तो यह दोहरा नीति क्यों? आपके कार्यालय में इतना बिजली का पैसा बाकी है, अगर पूरे बिहार के जितना पदाधिकारी लोग हैं उनके कार्यालय का ही बिजली बिल जमा हो जाएगा तो उससे बिहार का उद्धार हो जाएगा। लेकिन फिर गरीब गुरबा लोग का आप तंग करते हैं, जो लोग कहते हैं कि हम अगले महीना आपको पैसा देंगे, उस लोग को भी आप बिजली कनेक्शन काट देते हैं, यह उचित नहीं है। आप सबसे पहले आप सरकार के लोग हैं, आप सुशासन के सरकार है और सुशासन के पदाधिकारी के यहाँ बिजली बिल जो बकाया है, अगर सरकार की सही नीयत है तो पहले वह अपने पदाधिकारी से बिजली का बिल तहसीली करे। किसान मजदूर तो बिजली बिल देने के लिए है ही, सरकार जो कानून बनाती है उनको मानते ही हैं, इनके कानून को तो इनके पदाधिकारी ही नहीं मानते हैं।
तो ये ये बात थी जो उस दिन सदन की, जो जिन्होंने मतलब खूब गरजा और मतलब अलौली विधानसभा की जनता और किसान बंधुओं के लिए जो मतलब गरीब व्यक्ति के रहनुमा कह सकते हैं, अलौली विधानसभा के राजद प्रत्याशी के राजद प्रतिनिधि विधायक महोदय जी को। और बहुत सी अच्छी बातें हैं इनके बारे में, लगातार इनको देखते रहते हैं। जो जैसे ही सदन शुरू होता है तो सदन में शामिल होते हैं, हर एक बात पे चर्चा करते हैं। उधर से जैसे ही फुर्सत मिली तो क्षेत्र में घूम के क्षेत्र भ्रमण करते हैं, जनता के बीच जाते हैं और काफ़ी लोकप्रिय भी हैं। मतलब कोई भी सुख दुख हो जनता के साथ शामिल होते हैं। एक बात और हमने सुनी थी सर, जो मतलब जलकौरा पुल के बारे में, जलकौरा टू खड़गी तिरासी पुल जो है उसके बारे में, कार्य के बारे में हमने बहुत पहले से सुना था, फिर आपके आने के बाद भी चर्चा सुनी, तो उसमें कहाँ तक कार्य पहुँचा, क्या हुआ?
हम लोग आज से नहीं, लगभग 25 साल से इस क्षेत्र में राष्ट्रीय जनता दल के कार्यकर्ता के रूप में या फिर नेता के रूप में काम करते आ रहे हैं और बहुत दिनों से हमारे जलकौरा ग्राम पंचायत के, हमारे जो सोभनी ग्राम पंचायत के हैं, आदरणीय मुखिया प्रतिनिधि जी हैं पप्पू जी, तमाम लोगों के अथक प्रयास रहा कि जलकौरा और खगरी तिरासी के बीच में पुल बनना चाहिए और कईक बेर वादा हुआ, वो आश्वासन हुआ, उसके बाद भी पुल नहीं बना। आपने सुना होगा कि जब हमने सदन में बोल रहे थे तो हम उसमें जलकौरा और खड़गी तिरासी के बीच में पुल के लिए हमने मांग किया था और पुल के लिए जब हमने मांग किया था तो सरकार के तरफ से इस बात को हमारे पास आई कि पुल का मुद्दा जो है से जटिल मुद्दा है और इस मुद्दा को आप थोड़ा गंभीरता से लेंगे तो होगा। तो उसके बाद हमने माननीय मंत्री, माननीय मुख्यमंत्री जी से काम मिलने का काम किया और मिल के हमने उस पुल को पास करवा दिया है इसी बजट में। और यह बिहार का पहला काम होगा कि सदन में बोलने के तुरंत बाद उस पुल को स्वीकृति मिलता है, तो यह बहुत बड़ी उपलब्धि है। अब बहुत जल्द हम लोग उस पुल को टेंडर में ले जाएंगे और उसका कार्य आरंभ करेंगे जलकौरा टू खगरी तिरासी के बीच में।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जो मतलब सबसे बड़ी समस्या है खरगी तिरासी के जितने भी जनता हैं, छोटी से छोटी का मतलब चीनी चाय पत्ती की अगर आवश्यकता होती है उनको तो जलकौड़ा आना पड़ता है, नदी से नाव को पार करके। अभी तो किसी तरह आज आ जाते हैं, जब सावन भादों का महीना होता है, बरसात और बाढ़ का महीना होता है तो काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है उनको, काफ़ी परेशानी झेलनी पड़ती है। तो ये तो सबसे बड़ा सौगात होगा जलकौड़ा वासी के लिए भी और खरगी तिरासी वासी के लिए भी जो पुल निर्माण हो। और जैसा कि हमारे सर ने बताया है, जो पास हो चुका है, अब जल्द से जल्द निर्माण कार्य में हाथ लगेगा और बहुत जल्द जलकौड़ा खरगी तिरासी वासियों को ये पुल का सौगात मिलेगा। एक और बात सर, आज यहाँ जो आप मौजूद हैं आ, उस पे हम रोशनी डालेंगे जो हमारे विधायक जी और उनके बगल में आप देख रहे होंगे जहगीरा पंचायत के मुखिया पति पप्पू यादव जी हैं। आ, जैसा कि सूत्रों के द्वारा हमको पता चला जो शिलान्यास उद्घाटन है तो उस पर रोशनी डालेंगे सर।
इस बजट जो हम लोगों का हुआ है, आप लोग सब लोग जानते हैं कि मार्च क्लोजिंग का समय चलता है और इस मार्च क्लोजिंग में हमने अपने विधानसभा में लगभग हम तेरह रोड सड़क पास करवाए और यहाँ नवटोलिया है, मेन रोड से नपटोलिया तक बहुत लोगों को परेशानी होती थी, उसमें हमने दो सड़क करवाया है, जिसमें आदरणीय मुखिया प्रतिनिधि पप्पू जी का बहुत सहयोग रहा। और जब भी हम आते थे तो बार बार इनका कहना होता था कि इस रोड के लेकर जनता बहुत परेशान है, इसलिए किसी भी सूरत में हम लोग आपको मदद करेंगे और किसी भी सूरत में आपको इस रोड को बनाना है। तो मुखिया जी का भी अथक प्रयास रहा और बार बार कहने पर हम डीएम साहब से मिले और डीएम साहब जो है से इस रोड को जो है स्वीकृति देने का काम किया और दो आपको जो है से इस पथ से आपको खगड़िया बखरी पथ से लेकर नवटोलिया तक। जी।
उसका शिलान्यास होगा आज, शिलान्यास आज होना है। और थोड़ी बात हम मुखिया प्रतिनिधि, मुखिया पति कह सकते हैं, मुखिया पति पप्पू यादव जी से भी जानेंगे, जो और कोई सा रोड है जिसका उद्घाटन और शिलान्यास होना है आज।
हाँ एक जलकौरा गंगिया रोड है मेन रोड है उससे गंगिया से गंगिया टोला तक का शिलान्यास होगा आज।
तो मतलब दो
आज दो रोड का शिलान्यास होगा।
नवटोलिया।
और तो जैसा कि हमारे विधायक जी और मुखिया पति पप्पू यादव जी के द्वारा जलकौरा वासी को जो है मतलब आज जो रोड निर्माण का शिलान्यास के लिए यहाँ पे पधारे हैं और दो रोड का शिलान्यास होना है, एक खगड़िया बखरी पथ से लेके नवटोलिया तक और दूसरा मार्ग जो है कौन सा बताए थे?
जलकौरा गंगिया मेन रोड से गंगिया से गंगिया टोला तक।
जलकौड़ा गंगिया मेन रोड जो है आपका, उससे जलकौड़ा से लेके अथी गंगिया से लेके गंगिया टोल तक जो है रोड का शिलान्यास होना है। ये हो गया। अब फिर से एक सवाल और हम विधायक जी से करेंगे। जैसा कि हम न्यूज़ में देखे थे और सुने भी थे, जो सदन जैसे समाप्त हुई थी, जब आप बाहर आए थे तो परबत्ता के विधायक डॉक्टर संजीव कुमार और आप में कुछ झड़प हुई थी या मतलब क्या कुछ हुआ था, तो वो भी हम जनता को बताना चाहेंगे और किस बात को लेके हुई थी।
वह सदन के अंदर के मामला था और सदन में हमारे आदरणीय नेता तेजस्वी बाबू बोलने के लिए खड़ा हुए थे। बीजेपी के कुछ विधायक डिस्टर्ब कर रहे थे और उन्हीं के कहने पर हमारे साथ जो है से उस ढंग की बात हुई और वह सदन के अंदर के मामला है, वह मामला सदन के अंदर ही ख़त्म हो गया। तो हम लोग एक बात कहेंगे कि जो जनता के लिए सही काम होगा उसके लिए हम लोग आवाज़ उठाएँगे ही। हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी बाबू हैं, जनता के लिए, छात्र के लिए, नौजवान के लिए, बेरोजगार के लिए, मजदूर के लिए, किसान के लिए हमारे नेता का जो है से नारा है पढ़ाई लिखाई, सिंचाई, दवाई, सुनवाई और कार्रवाई। तो इसके अंतर्गत जितना भी काम आता है और जो जनता से जुड़ा हुआ जन मुद्दा है, उस मुद्दा को लेकर हम लोग विधानसभा में तो घेरने का काम करेंगे ही। और उस मुद्दा में कोई अगर डिस्टर्ब करना चाहेगा कि जनता के हित में काम नहीं हो तो चाहे वह कोई भी आदमी हो, उससे हम डरने वाले नहीं हैं। जो जनता के हक की बात होगा वह हम रखेंगे ही और उसको करवाएँगे ही।
तो सीधा सीधी कहा जाए, जो जनता के हित के लिए, विकास के लिए, समाज के कल्याण के लिए जिस क्षेत्र से निर्वाचित हुए हैं, उसमें विकास कार्य के लिए जो भी कुछ करना पड़े सदन के अंदर, सदन के बाहर, वो करने में सक्षम है रामवृक्ष सदा जी और करेंगे। उसके लिए मतलब कुछ भी हो जाए पीछे हटने वाले नहीं है। सीधा सीधी कहा जाए तो राजद पार्टी को स्टील बनाने का काम करेंगे जो कि ना टूटे और ना झुके। और ये सब बातों के बाद आ, कैमरामैन अविनाश कुमार के साथ मैं सूरज कुमार झा विदा लेता हूँ। फिर मिलेंगे आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।